हुआ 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 है नमस्कार चैहिंद रादरादे चुहार एक पर फिर स्वागत आपका वाइफा शड़ी विच्छा पार्ट अपर गैटमी तो आज फिर से हम लोग चुड़े हैं दो पर दो बजे जहां आज देख रहे हो कि मॉक्टेस्ट नंबर 19 नंबर मॉक्टेस्ट और आज के जो कोश्चन है न बिल्कुल धमाकेदार मजएदार क्योंकि कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सवाल जो आप कहीं न कहीं मेरे स्पेशल क्लास में परच चुके हैं और अगर आप स्पेशल क्लास में रेगूलर स्पेशल क्लास हिंदा सेंस कि 10 बज़कर 5 मिनद जो टाइमिंग है वो क्लास अपने आप में अल्टीमेट है इसलिए अल्टीमेट है क्योंकि वहां से एससी के भी कोशन फंसते हैं उस क्लास थे पीपेशी का पेपर हुआ तो वहां भी कोशन फंसे थे तो बिल्कुल उसके लेवल बिल्कुल अलग है तो मुझे कुछ कोशन इंपॉर्टेंट लगा इसलिए मैंने यह कोशन करा दिया और इसमें चार से पांच कोशन कमीटी से भी है जो आजादी के पहले कमीटी वनी थी ठीक है गुड़ अप्टर नून गुड़ गुड़ अप्टर नून थांक यू निमिट थांक यू सो मच चलिए शुरुवात करते हैं और देखते हैं कि आज कुशन 35 कुशन में वाकई में जो लक्ष हमलों का है सेबीटी तू की जो बारा जून से पेपर है वाकई में 35 में 35 आएगा क्या आ सकता गया 35 में 35 क्योंकि वहां तो दो मुवाइल वाले दिख जाते हैं कभी-कभी लेकिन यहां तो दो मोबाइल वाले ना दिखेंगे यहां तो दिखेगा 3535 यह नहीं है चलिए लिट्स क्राकेट देखते हैं इसके अलावे आप हमारे साथ प्लस पर जोईन कर सकते हो अनिकैडमी पे जहां अभी अनिकैडमी आपको आज 16 से सब्सक्राइब है साम को पांच बजे इसके अलावे अठारा मही से यह बैस शुरू हो रहा है अठारा मही से सपलता बैस भी सुरू हो रही है और आइकॉनिक फीचर हैंड्राइज करके आब बात कर सकते हैं अपने एजुगेटर के साथ आइकॉनिक हो या प्लस दोनों में यह कोड़ अप्लिकेबल होगा और अभी 20 परसेंट का रिवीड मिलेगा उनिस तारेक्टर ठीक है कोई भी इन अप्रोप्राइट कंटेंट हो तो क्लेम जरूर करिएगा अनकारी में आसका डाउट अपना डाउट पूछ सकते हो और यह टेस्ट बिल्कुल फुरी है जरू सब्सक्राइब नुबर वन विच अपता फॉरमिंग कमीशन वाज एस्टेबलिस्ट तू इन्वेस्टिगेट रिलेशंसी बीटिविन दर सेंटर पावर और प्रिंसली स्टेट्स कहता किस आयोग केंद्रे सक्ति और यास्तों की संबंदों की जास करने लिए कि गई थी सै क्या होगा बताओ है पतला रख बटलर आयोग पतलर है ओनल theorem अब बटलर्ष बटलर नहें जोस्टलर है अब है बटलर कमीशन कोन से कमीशन है बटलर कमीशन है अब ज्pected आप बतलर कमीशन की स्थापन कब की गई थी बटलर कमिशन के स्थापना कब की गई तो भई बटलर समीती 1927 में बना और 1927 में भारते राजी समीती ने सरहरकोट बटलर के अदेख्टा में एक समीती न्यूपती की जिसमें रियासत के राजकुमार की सर्वोच शक्ती और उनके बीच के संबंदों के जाज अस्पस्टिक लिए बटलर कमीटी बनाएगी कौनते मुखिया सरहरकोट बटलर कब बनी थी 1927 में कब बना था जब साइमन कमिशन का गठन हुआ था 1927 में साइमन कमिशन बना था और साइमन कमिशन का आगमन कब होता है तिन फर्वरे ठीक है निक्स्ट टहले विदियायू का गठन अठार्सों चौतेश में किसके देख्ष्टा में किया गया था कुस्टन नुबर टू दफर्स्ट लॉग कमिशन वाज फॉर्म्ट इन एटिन थाडिफोर अंडर दा चेर्मिंसिप आप कुस्टन नुबर टू बताओ तो पहले विदियायू का गठन 1834 में तीवी मैकाले और मैकाले की शिक्षा निती आपको यातोगा अंग्रेजी शिक्षा निती और इस समय गवर्णर्ट जनरल कौन है तो बैंटी कौन है बैंटिक लोड्वियम्अ मैं लोड्वियम बैंटिक याद रख़ी गवाव बंश्मित आयोग किसे संबंदी थे में बबंग्टन आयोग किसे संबंदी थे लॉर्पोर्म्स पॉलीसे रिफॉर्म्स यह पंजाब धिश्चर्विंस कुष्ट नमर तीन बताओ बबं सिंदन स्मित आयोग कि से संबंदित है कि बताइए बच्छे कि दीपा सी का जवाब करेंसी है आनंद करेंसी कि सनी करेंसी जोही करेंसी रोहित मुद्रा अच्छे मुद्रा सुधार करेंसी रीफॉर्म और इसका गठा 1919 में हुआ जब लौड चैंस्पोर्ट भारत के वाइसरा थे जब लौड चैंस्पोर्ट भारत के वाइसरा हैं उसी समय बबिंदर इस्मित कमीशन गठन किया गया था करेंसी रीफॉर्म में कि इसके सुधार के लिए मुद्रा सुधार के लिए याद रखे सब सारा कि समीती ने भारत में पुलिस सुधार के लिए सुधाओ दिया था विच आप तो लॉड करजन कब गठन हुआ था करजन की समय में 1902 में सर एंड्रीव फ्रेजर के नेत्रत में पुलिस आयू का गठन किया जाता है इसने अधिकारियों और सिपाहियों के लिए एक अलग परसिक्षन केंदर की सिफारिश की थी इसने प्रांतिय पुलिस सेवा शुरू की और भारतिय सेना को आधून की युद्धक बल बनाने के लिए कमांडर इन्चिफ लॉड किंचनर ने भारतिय सेना में सुधार किया है 1905 में बंगाल विभाजन के लिए जिम्हिदार माना जाता है वही लॉड करजन जिसने रेल्वे बोर्ड की अस्थापना की थे 1905 में 1905 में कोई डाउट किलिए रहे गया सारा कुछ समझ में आ रहा है कि लिए रहे ना चलिए आगे दिखें नेक्स भी सिख्षा पर हंटर राय को अगठन किसके गवर्णर्शिप के तहत हुआ था रहा हंटर कमिशन और एजुकेशन वाज कॉंटिट्यूटेट अंदर गवर्णर्शिप क्या होगा बताओ शिख्षा पर हंटर राय को अगठन किसे गवर्णर्शिप के तहत किया गया था को उस्टा नमबर पांच याद रखना एक दिन जितने सारे कमिशन हैं में गठन किये गए हैं अजादिगे पहले सारा करवा देंगे कलेक्शन बिल्कुल तो हंटर राय की बात करें लॉड रिपन अजा लॉड रिपन को अस्थानी स्वासासन के जनक मानते हैं क्या कि अस्थानीए मैं श्वासासन का जनक 1881 में पहली जरंगन्ना दस वर्ष यह और 1881 में पहली फैक्ट्री एक्ट भी आई थी ठीक है यह रखेगा फैक्ट्री एक्ट नेक्स्ट 1857 के विद्रों की जड़े किसमें नहीं थे इस पस्ते भेदभाव पुन नीतियां सोसंकारी भुमी राजस्व नीती तब्वी वाले कार्थोसों की नीती या और अब्दावब कुशन नंबर 6 बताईए अरे सरकारी ओप्शन लगाओ अलब दावब क्योंकि देखा जाए तो भेदभाव पुन नीति नहीं था बिलकुल भेदभाव पुन नीती था क्योंकि जो भारतिय साइनिक थे वह मैक्सिमूम आप सुबेदार पद तक जा सकते हो भीया ज्यादा उससे परमोसा नहीं नही था और सुसंकारी भूमी राजस होनीती देखलो एक्सपरिमेंट कर रहे थे एक्सपरिमेंट कर रहे थे टैक्स के मामले में और चर्वी वाले कार्तुस तो आग घी में आग में घी लगाने काम किया था ये और लब्दा अबब राजा अपनी परजा से और उन्हें उनके राजा से मुक्त कर दिया गया बदाइनू ने किसके मिर्थिव पर एटेपने की बल्बन अलाउदिखिल जी मुहमद बिन तुगलग फिरोसा तुगलग कुस्षा नंबर साथ क्या होगा कि बताओ देखो तो पागल बात्सा था ये था ना पागल बात्सा पागल सासक कहा जाता था इसके अलावा इसे रक्त पिपासू कहा जाता था रक्त पिपासू सासक रक्त पिपासू सासक लेकिन एक जो इसके लिए अच्छी बाते थी के वैल एडुकेेटड सबसे जाधा पढ़ा लिखा था मुझने दिवाने कोई आपको याद होगा क्या था दिवाने कोई जरह बता जीघारा ने कोई तरह बता साहं दिवाने कोई क्या है फेसिताक शाकर देता धिके ठीक है कि लिए क्या अगरिकल्चर जा बात बहुत बढ़िया अगरिकल्चर से रिलेटेड बहुत सांदार और बच्चे आपको याद हो वह से के समय 1333 में रहला के राइटर किताबूर रहला के राइटर इवन बतूता मुरक्वोसे वह कहां आये थे भारत आये थे ठीक है अ अमीर खुसरों क्या थे संगीतकार थे और क्या थे सूफी संत फार्सी और हिंदी लेखा कर विद्वान इतिहासकार या ओल अब दाबब कुछ्टन नंबर राट यह यह बद आमेर खुसरों की बात करें भारत का तोылता तूती हिंद तबला और को कुछ मिश्कारां तीक मुद्धिन ऑलिया के सिसे याद रखे गरनगा नलबाना भारत के की कि छी जिल मेंस्टी थे नलबाना अऐलेंड इस लोकेटेद לסिया लोनार चिलका लोग्टक एस्टमूदी को सर्णम बनाईन बताओ नल्बाना द्विप भारत के कि जिल में श्थी थे आसान सवल बहुत बहुत आसान है नल्बाना आइलेंड की बात करें चिलका और ये कैसा लोनार क्रेटर महरास्रा में लोग्टक मनिपूर फ्रेश वाटर ल्यक है और तमूदी कहां जरह बताएं आस्टमूदी कहां है जरह कमेंड बाक्स में अस्टमूदी कहां है आज नुमूदी कहा वच्चे के रहा है के रहा है के रहा है न नल्बाना पक्षे अभ्यारन ओडिशा में चीलका लैगुन छेत्रमी नल्बाना दीपर इस्तित है और इसके लावा आपको याद होगा कि चीलका में नल्बाना ही नहीं मंगला जोड़ी दो पर्मुकस्थान है जहां पक्षी जमाओ होते हैं जहां पक्षी एककत्र होते हैं ठीक है निक्स्ट विश्चु का सबसे प्रण लैगुन कौन सा है बता विच इदा लार्जेस्ट ल मारोवो लैगून चिलका लैगून कुछन नम्बर दस कि बता है थांक्यू धिरश है थांक्यू सो मच है चलिए कि जितने भी चिलका वाले हैं भाई या चितने भी चिलका लगा रहे हैं उनका हंदेड परसेंट है गलत है यह एसिया का यह एसिया का और ऑन ग्राट बारियू इस है यह मुंगे की चटान है यह उस्टे बड़ी आसलिया की वैं और टो क्या होका लैगून यह का दूंगी Damn नियू वेरियर रिफ्ट कैले habe a new car prosthetic barrier कि टेlex कदोणियाय का बारद चिल का चिल दक खिल की सबसे बड़ी और दूनिया लाइगूर यी कहाँ यह तो यापको दिखेगा नूइजिया मेलानेसिया कि फ्रांस में यह प्रांस का अंतरगतः खिस गंत्रगत है फ्रांस गंत्रगत है तो यही सब चीज याद रखिए गा आप चिलका याद रखते हैं बिल्कुल याद रखिए लेकिन वो दूसरे नंबर पर सब से बढ़ी है ठीक है शुबह मना सुना तो सुना दिया न मैंने ना सुना तो बता दिया न अच्छी बात है न ठीक है आज ओनेच्ट न्यू केलेडोनिया लैगून दुनिया के सबसे बड़ा और युनेश्को सबसे मजे की बात कि यह युनेश्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है मेरे भाई 2008 से ऑस्टेलिया के ग्रेट बैरियर रिप के बाद न्यू केलेडोनिया का लैगून दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा और अगर बैरियर की बात करते हैं तो यह दूसरा सबसे बड़ा समझना कितना मजेदार है लैगून में सबसे बड़ा लैगून में सबसे बड़ा और ब सब्सक्ति के लिएर समझटे चलना कहां से कोश्चन 600 आग Jetzt originally Foods विस्यूंपी चलताजफ हर साल कमनातें आसान सब्सक्राइब विश्यूंपारों जा birthday ऊदो全 देख्टॉत चल्टाजफ हर साल कम बनाते हैं आसान सवब कि और एक दिसम्बर एट्स है फिक है नेट्स्ट दिसम्बर 2021 में प्लैग ऑफिसर कमांडिंग इनचीफ पुर्वी नौसेना कमान का पद्भार किस ने गरन किया मनुष पांडे जैसिंग नैन राज सुकला विश्मजीत दास गुप्ता कुष्टन नंबर बारा हाँ तीन तारिक विकलांगता दिवस तिन दिसम्बर बहुत सांदर क्या होगा देखो मनुष पांडे मत लगा देना ये क्या है नौसेना चीफ बने हैं हाल फिलान में मुझे पता था मनुष पांडे लगा दें कई लोग बस ऑप्सन जान पचान होना चाहिए विश्मजीत गुपता नौमबर तो जारी किस में जन्रल अट्लैंटिक में वाइस सेर्मेन के रूप में कौन सामिल हुआ यह हो रहा है अजय बंगा सांतनु नारायन राजिव सूरी तंजीव बिक्स अंदानी कुशन नंबर 13 पताए है कि क्विक कमिट सलो चलने का मतलब है कि आपके ज सेर्मेन के रूप में कौन सामिल हुआ आजय बंगा समसे चाहिदा सहल दी पाने वाले मास्टर कार्ड आपको याद होगा मास्टर कार्ड ठीक है याद रखेगा नेक्स्ट नॉबंबर 2021 में बासिल राजपक्षे नए दिल्ली पहुंचे वह किस देश की वीट मंतरी हैं अरे भाईया तीनों भाई तो बिल्कुल उस देश को गर्त में मिला दिये गर्त में मिला दिये और पर्धान मंतरी का घर चला दिया पर्धा तर्चान मंतरी चेंज हुआ है सिरलंका बताओ सिर लंका के नए पर्धान मंतरे नए पी मнएपन ल्व लूपियां दूपी मज़त अ कि मैं है पर्धानमंतरी को होरा स्री लंका के रानिल विक्रम सिंगे और रानिल विक्रम सिंगे याद रखेगा ठीक है बई चलिए आगे देखें नेक्स्ट दिसंबर 2020 में नम्लिकेत में से किसमें कल कारकरम के लिए गारंटिकरत आई शुरू की है टाटा एयाई लाइफ इंसॉरेंस HDFC लाइफ इंसॉरेंस आई CICI प्रोडिंशियल लाइफ इंसॉरेंस बजाज आलियंज लाइफ इंसॉरेंस कोश्ण नम्बर पंद्रह बताए यह क्या हो कि दिसंबर 2020 में किसने दिर्ग कालिक कारकरम के लिए गारंटिकरत आई शुरू की है इस आई CICI प्रोडिंशियल लाइफ इंसॉरेंस ऑप्सण नम्बर सी ओप्सण नम्बर सी ना टाटा लगाओगे तो एक्जामनर भी टाटा कहेगा टाटा लगा क्या आओगे इस सवाल में इक्जामनर भी टाटा बाइबाइबाइब कह देगा बिलकुल ठीक है नेक्स्ट को शांसोदन सबसे लंबा संसोदन है सथिस्वा पहला बैरिस्वा छीयासिवा कुशन नम्बर सोला शिक्स्टीन आए थी कि दूट सबसे लंबा संसोदन की बात करें लिएनिसमा निसोची सेटर में जिसे मीणी क्षूशन और या इंद्रास्तम इंद्रा कॉंस्टिचूशन इंद्रास्तमिधान कहते हैं और आपको याद हो का बच्चे 46 से 1975 में तिक्किम को राज्ज का दर्जा ठीकिम को राज्ज का दर्जा ठीकिया पहला संसोधन से आपको पताइए और श्यासेवा संसोधन 202 में जो आर्टिकल नंबर 21 में ए जोड़ा गया राइट टू एजुकेशन ठीक है राइट टू एजुकेशन ने रियास्तों की उपाधी और विशेस विशेसाधिकारों को स पूर्थ पूर्टिसेकेंड पूर्टिफिफ्ट कुश्टान नमर सात्रह बताइए थीक है क्या होगा 26 या 24 26 अमेंडमेंट या 24 अमेंडमेंट बताई जल्दी क्या होगा देखो 26 अमेंडमेंट अच्ट 26 समिधान संसोधन ठीक है क्या होगा 26 समिधान संसोधन गल्तिय मत करियो और बेलेसों बताई चुके है आगे देखिए यह तर्वा संसोधन विधेयक कप पेस्ट किया गया था शुविंटिफर्थ अमेंडमेंट बिल्ड वाज इ यह किसे रिलेटर है पंचाइट बताओ तो कब पेस्ट किया गया 1992 अच्छा बताना जरा अशा लागू हुआ है 1993 में और लागू होने के बाद लागू होने के बाद पहला राज कौन है जिसने से लागू किया बताइए लागू होने के बाद पहला राज जो लागू किया है यानि 1993 से पंचाइती राज बेवस्था पंचाइती राज बेवस्था लागू होने के बाद पहला राज जो लागू किया कौन है राजस्थान ना होगा, राजस्थान नहीं है, बिल्कुस गलत समझ नहीं रहे हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, कि जब 1993 में लागू हुआ, तो पहला राज जी कौन था जो लागू किया है, राजस्थान तो 1969 में लागू किया है, सुम्नात मंदल, मुहमद नसीम, तब क्या होगा, तब करनाटक होगा, क्या बात है, बहुत सांगार, जिसने भी करनाटक कहा, कॉंग्रिस उलिश्थान बधाई हो, बहुत बनिया, यार ऐसे जवाब देते हो, तो बिल्कुल बता है, मन मतलब अंदर जे कूछ हो जाता है, पर फुलित हो जाता है, बिल्कुल, बहुत सांगार, जिसने भी करनाटक कहा, बहुत बनिया, बहुत लाजवाब मेमरी ठीक है याद रखना बिल्कूल कि 1969 में राजस्थान है बच्चे इसके बाद आंधरा परदेश लेकिन में चौबिस अपराइल जो पंचायती राज दिवस मनाते हैं चौबिस अपराइल में को तब लागू किया है करनाटक आई होप तो गाइस के लिए रो रहा होगा सारा कुछ ठीक है चलिए आगे दिखें निक्स्ट प्रम नॉर्थ टुवार्ड साउथ विच वन अप्ट फॉलमिंगी दा करेक्ट सिक्वेंस ऑब गीवन रिवर्स इन इंडिया उत्तर से दक्षिन की ओर नमलिकेत में से कौन भारत में दी गई नदियों का साही करा में कुछन नमब चौधरी साहब जब कमीटी सिफारश दे दी उनिस संतावन में बलवंत्राय महता कमीटी ने तो लागू कर दिया जोहला नहरू सहाब ने राजस्थान से लेकिन यह जरूरी नहीं था कानून नहीं बना था कानून बनाया कब उनिस सो तिरानवे में बस इतनी सी बात समझे क norma को में कि और अगे बारत में उत्तर से तक्षिन की ओर सही कारम शिओक जासकर स्पीती सतलज है लिखते जाना अगर नहीं लिखते हो तो स्क्रूरे स्क्रिनस लद्दाक से जासकर नदी कहां बाएगी लद्दाक से इस्पिति कहां बाएगी हिमाचल परदेश से और सातनुज कहां बाएगी हिमाचल परदेश से और इसलिए ठीक है तो पहले उपर में लद्दाक है फिर हिमाचल परदेश है ऐसे निकाल लेते हैं ना निक्स्ट कौन सा ट्रांस हैमालाई नदी काउगा तो ट्रांस हमाले नदी सतलूज ये तौछ ये नदी की बात करें मुख रूप से बरहमपूत्रा पहला कि दूसरे आप्चन पर प्याकर इंडर मुखने और तीसरे option में क्या करभें सद्रूजt थीक है यह याद रखेग अगर तीनों दिया है तो क्या करेंगे हम तीनों दिया है वह पहला नमबर सिल्सट youngest थीक है याद रॉक तिजू श्युक्रत चिंख Шसट कि पताओ यह आसान सवाल अलमाटी बांध की बात करने एसा सवाल को बिल्दू धुर्रे उड़ा दू अलमाटी बांध कृष्ट्णा स्रीसेलम भी और क्रिश्ट्ण और क्या नागार चुट्ट और नागार चुट्ट फिक है नेक्स्ट ट्राइब पेड नतिया जो अरब सा कर नहीं होती है कुष्ट बहुत कि दुम्हाइब इसे डान पाणाने आध्यू नजीं थी तुम लाकड़ा मैं शामिल नहीं नहीं होते कुष्टन नंबर भाइस कि आूो बताओ जल्डी नर्मदा तापती, नर्मदा तापती, बहुत सांदार, बहुत सांदार, जिसने सवाल अच्छे से नहीं पढ़े, वो option number A लगाएगा, क्यों, क्योंकि वो सीधा समझेगा, अरब सागर में गिरेंगी, क्या लिखा है, क्या लिखा है, नहीं, क्या लिखा है, नहीं लिखा है, हरे यार, कोशन क्यों ना पढ़ते हो, कोशन क्यों ना पढ़ते हो, बताओ, कोशन क्यों ना पढ़ते हो, सो बताओ, किसी ने मना किया है कोशन पढ़ने को कि कोशन पढ़ोगे तो बात नहीं करेंगे और अगर मना किया है तो उसे बिल्कुल साइड लाइन लो छट जा इधर से गल्लत करवा देते हो तो भई याद रखिएगा अब ये देखो मैप में कहा पश्चिन के और जाने वाली अरव सागर में गिरने वाली समानता ताबरमती माही नर्मदा तापती ताबरमती माही नर्मदा तापती ये अरव सागर में गिरेंगी बाकी बाद बंगा लिखाने में गिरने वाली देखलो महानदी है नंदा यमुना गुदावरी क्रिष्णा कावेरी ब्रम्पुत्रा भी ठीक है या दक्षिगा चलिए आगे देखिए कावेरी कहां अरब सागर में गिरती है तो कावेरी कहां आप्षन में है जैसे एक कावेरी है नर्मदा तो है तो यह देखो ना नर्मदा भी तो है तो कैसे लगा देंगे ठीक है आगे देखिए कौन सा अंतरदेशिये नदी बंदरगा है विच अबता फॉलोविंग इजैन इंडलेंड रिवर लाइन पॉर्ट कलकत्ता मॉंबई चैन्ने तुतिकॉर्ण कोशन नंबर तेईस थांक्यो पुर्दवी जी थांक्यो सो मच तु क्या होगा आसान सवल कोलकाता त्यामा परसाद मुखर जी त्यामा परसाद मुखर जी पॉर्ट दॉग्ली न देगैं किनारे हो ho ho bag rati भी लगा देना अगर ननौ दीजताओं चो और खॉली नहां है भाग रठी यह तो लगा देन thou papis तो भागों मिडिवाइड हुगली कहां वेश्ट बंगाल और पादमा कहां बांगलादीस वृ क् valuable पॉलकाता सहर के सापना किसने की जरा कमेंड बॉक्षन बताईएगा निक्स्ट जम्मु कश्मिर राज में बहने वाले मुख्य नदी कौन है जेलम इंडस्ट चिनावन नूबरा कुछन नुबर चौबिस चलिए सुमनात का जवाब पहले दिग्या मुहमद इंत्याश बहुत वनिया जौब चार्नक क्या बात है यह अच्छा लगता कि जैसे सवाल पूछे फटाइक सा जवाब देदो उदते गलत ही सही निकलेगा तो गलत ही सही जवाब जरूर दीजिए तो जम्मु और कश्मिर आज में बहने वाले मुख्य नदी जेलों में अच्छा इंडस्ट नदी इंडस्ट सिंदू नदी जम्मु कश्मिर के किस डिस्टिक्स ओकर गुजरती है तरह बताईएगा कितने लोगों को पता है सिंदू नदी जम्मू कश्मिर के किस दिस्टिक्स होकर गुजरती है याद रखना सिंदू नदी जम्मू ना जाती है यह लगदाक से गुजरती है तो ऐसे ही आप्टन खतम हो गया ऐसे ही आप्टन खतम हो गया गुजरती ही ना जम्मू कश्मिर धून रहें डिस्टिक्स दिमाग में धून रहेंगे कौन डिस्टिक्स लगादें बारा मुला लगादें, कठुआ लगादें, सामभा लगादें क्या लगादें श्रिनगर लगा दें श्रिनगर वाह से जंमोर कश्मिर में जीले मद्यां गलिशेर हैं तो छेलम चिनाब संद Мाणे से निकलती है इस ठीक मैं देखो सिंदु हुए क्या यहां लिखा हुए जेलम चिनाब संदलु नहीं है याद रखेगा कि याद रखेगा है ठीक है नेक्स्ट किस नदी को व्रित गंगा के नाम से जाना जाता है विच अपता फॉलेंग रिवर्स इस तो नहीं है चुवरित गंगा पताओ तो बहुत गंगा या दक्षिन गंगा या दक्षिन की गंगा जबकि दक्षिन भारत की गंगा दक्षिन भारत की गंगा इसे कहेंगे यह कावेरिकों के तो राजा गल्ती ना करियो समझ गे महराज राजा गल्ती मत करना ठीक है प्रुषकार से समाने तो बिनुद्धुआ का दिसंबर 2021 निदन हो गया वक्षिस पेशे से समबंदी थे कुष्टन भर 26 आशान सावार चल्दी है तो यह पत्रकार थे और इनकी पत्रकार जिता अल्टीमेट एक स्वाजाता बिनुद्धुआ जरात में मतलब बहुत इतने प्यार से समझाते थे बहुत अच्छा अनलैसिस बहुत लाजवाब था इनकी तो क्या था यह पत्रकार ठीक है किस भारतिया अमरीकी ग शुरश पांडे निखिल स्रीवास्तो अनूप पाठक रविंद्रन जैकुमार कुशन नमर 27 बताइए चोग बच्चे निखिल स्रीवास्तो निखिल स्रीवास्तो थीक है निक्स्ट दिसमब 2020 में कौन सा राज्य भारत में पहला पुन रूप से कोविड-19 टिका करनवाला राज्य बन गया इन दिसमबर 2021 विच्ट इस्टेट है बिकम दा फुली कोविड-19 वैक्शनेटेट इस्टेट इन इंडिया क्या होगा हिमाचल परदेश और यूटी बताओ यूटी में क्या है यूटी में कौन ठीक है हिमाचल बहुत बनिया हम अंडिड परसंट है यूटी में कौन यूटी में कौन यूटी में यूटी में अंडमान थीकह बप्चे अंडमान निकोबार अंडमान निकोबार बुजगेल ना बुजा गईल बुजा गईल ना राज जमें कौन तो रावर हिमाजल पर्देश और यूटी में अन्नमान निकोबार हाँ गलतिय मत करियो हिमाजल पर्देश आजा वाकि एकीसवा भारत रूस वार्शिक सिकर्ष तर्मिलन दिसंबर तोजार इकीस में किस अस्थान पर आ अन्यूर फ़मिट विल भी हैल्ड आट विज प्लेस इंदिसंबर 2021 मॉस्को नई दिल्ली मुंबई सेंट पिर्सवर्ग को सरवन अत्तिस राव नेक्ष बुजात का नेक्य बुजात कावई नई दिल्ली बचवा जवाब कावई नई दिल्ली दिसंबर 2020 में इंडोनेसिया के जावा द्वीप पर फुटे घातक जवालमुखी का नाम क्या है वाट दिल्ली वालकैनू डाट इरॉप्रेंट ऑफ इंडोनेसिया आइलेंड अफ जावा एंड दिसंबर 2021 पावलोफ सेमेरू किलाववा मौनलोवा कुशन नमर तीस बीसमा रूस में हुआ था चलिए बहुत बने कोली तो क्या है बच्चे सेमेरू क्या है सेमेरू दिसंबर 2020 में विश्व एल्पीजी संग के अध्यक्स के रूप में किसे चुना गया है रैपीड फायर बताओ क्या होगा सिरिकान्त माधव वैद्या क्या बात है मतलब कुछ बचे सही बताते हैं न मज़ा आ जाते हैं विलकुर कोन है सिरिकान्त माधव वैद्या निक्स्ट दिसंबर 2020 में नमलिकेत में से किस ने अपनी तरह का पहला साइवर स्वरच्छा कॉसर कारेक्रम शुरू किया जिसका उद्देश 2022 तक एक लाख से अधिक सिक्षार्तियों को कॉसर बर्दान करना आए कॉस्टन नंबर बत्रीश एं बसंबर 2021 विच फोलिव लॉंस्ट कुगल नंगा तो माईक्रोसॉफ्ट जिसने लगाया बहुत बनिया बाकी बाद जिसने गूगल लगाया वो गूगल करते रहे जिसने गूगल लगाया वो गूगल करते रहे महराज यह 2021 के करेंड अफेर्स हैं कि 2021 से करेंड अफेर्स है आपको पढ़ना पढ़ेगा जिनका सिबीटी टू पेपर है गुरूप डी पेपर है आपकी मजबूरी है 2021 पढ़ना अब कहोगे रोही सर कहां पढ़ें तो भाई मैं तो पढ़ाता हूं साम को 6 बजकर 35 पे कंटिन्यू 2021 से करेंड अब आते ही ना हो पता ना साम को कहां चले जाते हो भाई मीटिंग है आपकी यह कहां है फिक्स है थोड़ा सा टाल दो 6 35 पे आओ से बजकर 35 मिनट पे 2020 से करेंड पर फोलो मेरे साथ निक्स्ट दिसंबर 2020 में डियाडी ओने किस राज के तड़ से लंबवत रूप से लौंच की गई छोटी दूरी की सता से हवा में समझे ना सता से हवा में मार करने वाली मिसाइल का सफल प्रेक्षन किया है कहां पे से बजकर 35 नट प्यान अकैडमी पे यह ओडिशा मिसाइल को देखा ओडिशा दाग दिया मिसाइल को देखते ही आपने भी मिसाइल दाग दिया किधर ओडिशा की ओर और कहां है किस राजी सरकार ने दिसंबर 2021 में 12 कंपनियों के साथ लगबग 5,051 करोड रुपे के समझा संजाता ग्यापन प्रास्ताक्षर की है कुष्ण नमबर 34 बताओ किस राजी सरकार ने दिसंबर 2020 में 12 कंपनियों के साथ 5,051 करोड रुपे के संजाता ग्यापन प्रास्ताक्षर किया है महराष्ट्रा कोन भई महराष्ट्रा ठीक है निक्स्ट दिसंबर 2020 में टाटा पावर ने आर एंडडी प्रामर्स वकालत प्रसिक्षन और प्रवदोगी की समधान पर सायोग करने के लिए संजाता ग्यापन प्रस्ताक्षर किये है आयाइटी मद्रास आयाइटी दिल्ली आयाइटी गुवहाटी आयाइटी बॉ कि चाहोगा दिल्ली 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 कि दिल्ली की सरदी चलान कर गया मद्रास कहा है मद्रास है मद्रास है मद्रास क्या होगा मद्रास चलिए यह था आज का सेशन है हाओ आई दा सेशन मजा आया अच्छा लगाओ सेशन तो लाइक वाइक ठोके जाना देखो जो आप कहते हो नहीं सर कहां पढ़ाते हो करेंट अफेर्स देख लो यह सब इस्पेशल क्लास से जुले कहां के अनकैडमी बिल्कुल गौर से देख लो ताथ पाच पे नसी आटी साइंस वलता है टॉप पर्टी कोस्टन कहां पे अनकैडमी पे साथ चालिश में सेसिस और एंटी इस जिनका पेपर होगा आज सेट नंबर आठ बहाई इतने क्लास और सब आदे घंडे की सब आदे घंडे की आओ न विलकुल वेट करते रहते आपका आते नहूं ठीक है चुरो लाइक भाइक ठोक के जाना बिलकुल और कमिट करना मज़ बजे रिविजन से रिज में तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें थाइंक्यू सुक्रिया जाहें